हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल में। आज हम आप सभी को लखनऊ के science city के बारे में बताएंगे। तो ये है ऐसी ट्यूब जिसमें हम एक तरफ से बोलते हैं, दूसरी तरफ काफ़ी दूर तक, आप चाहे जितनी दो चार किलोमीटर तक करे रहेंगे तो भी सुनाई देगा। ये ऐसी नलिका है। ये देखिए न, देखिए ये नलिका आगे तक कितनी बड़ी हुई है। और आप सभी को हम दिखा देते हैं यहाँ पे कितनी सुविधाएं, क्या-क्या सुविधाएं दी जाती हैं। यहाँ पे अल्पाहार मिलेगा, पार्किंग की सुविधा है, प्रसाधन है, पीने का पानी की है, प्रेक्षागृह यानी ऑडिटोरियम भी है और सभागार भी है, विज्ञान उद्यान, अमानती सामान घर आदि इत्यादि चीज़ें हैं। तो ये हम पाइप की बात कर रहे थे। ये पाइप काफ़ी दूर तक है। इसमें एक तरफ से कोई व्यक्ति बोलता है तो उसके दूसरी तरफ काफ़ी दूर तक कोई व्यक्ति काफ़ी दूर तक उसको सुनाई देता है। और ये, ये एक प्रकार की इस पर बॉल होती है, बॉल को फेंका जाता है जिससे बॉल काफ़ी घूमते हुए काफ़ी दूर तक चली जाती है। और ये कई प्रकार के ऐसे हैं जो छोटे बड़े प्रकार की बॉल को फेंकते हैं। ये भी एक प्रकार की देखिए बॉल इसमें दिख रही है और इसमें से इस व्यक्ति चढ़कर उसमें फेंकता है। और आप सभी को हम दिखा दें आगे चलकर, ये देखिए ये संचित ऊर्जा का उदाहरण है जिसमें ऊर्जा को संचित किया जाता है। और ये रस्सी खींच, इससे एक तरफ से व्यक्ति रस्सी खींचता है और दूसरी तरफ से व्यक्ति रस्सी खींचता है। और ये है, ये है गियर ट्रेन। इसमें जिस प्रकार का गियर ट्रेन यानी ट्रेन का गियर होता है।
इसके बाद ये भी एक प्रकार का ट्रेन गियर ही है। तो आइए आगे लेकर चलते हैं। ये वर्ग पहिया है। आगे चलते हैं आपको लेकर। ये शंकु है, ये शंकु ऊपर की ओर गति करता है। इसको चाहे जिधर से हम खींचेंगे वो ऊपर की तरफ ही जाएगा। और ये परिवर्तनशील लोलक है, आप इसको खींचेंगे तो यह परिवर्तित हो जाएगा। ये काफ़ी बड़ा सा है। आइए आपको आगे ले चलते हैं। ये भारहीनता है, इसमें भारहीनता का उदाहरण दिया गया है। ये भी इसमें डोरियाँ लगी हैं, इसको खींचते हैं जिससे भारहीनता का पता चलता है। और ये अपना वजन मापने का है, इस पे एक तरफ से आप बैठ जाइए, दूसरी तरफ कोई व्यक्ति बैठ जाएगा तो इसमें आप वजन माप सकते हैं। इसमें ये खरगोश हैं, बहुत प्यारे प्यारे हैं। ये देखिए।
ये है अनुकंपी दोलन, इसमें एक तरफ दूसरी तरफ व्यक्ति बैठे। आगे चलते हैं। ये दिया है आकार एवं दूरी का उदाहरण, इसमें देख लीजिए। और आपको आगे ले चलते हैं। ये दिया है अनुनाद नलिका। ये कई प्रकार की हैं और कई रंग की हैं, छोटी या बड़ी हुई दी हुई हैं। और ये देखिए काफ़ी लंबी बड़ी हुई हैं। और आप सबको आगे ले चलकर दिखाते हैं। तो देखिए आगे चलकर ये जो आपको गोलानुमा दिख रहे हैं, इनमें जो एक है वो दूसरे से भारी है, एक दूसरे से भारी है। दो दिए हैं, एक दूसरे से भारी है। और आपको आगे चल के दिखाते हैं।
ये दिया हुआ है यो-यो, इसको हम आपको घुमा कर दिखाते हैं। देखिए चल रहा है, पहले से इसको हम घुमा रहे हैं। घुमाने के बाद देखिए चल चलता फिरता रहता है, यो-यो है। और यहाँ पर बहुत सारे महापुरुषों की मूर्तियाँ दी गई हुई हैं। और ये हैं सूर्य घड़ी, इसके द्वारा सूर्य की गतियों को मापते हैं। ये है सरल रेखा या वृत्त, इसमें दो लोलकों को एक साथ विपरीत दिशा में घुमाते हैं और ये समांतर गतियाँ करते हैं। ये देखिए समांतर गति कर रहे हैं। ये न्यूटन का तृतीय नियम दिया गया है। इसमें हम हैंडल को घुमा रहे हैं तो जो नीचे की प्रतिक्रिया है वो हम पर प्रतिक्रिया कर रही है और हम खुद साथ में घूम रहे हैं। ये हैं बेन हैम की चकतियाँ, आपको दिखाते हैं। ये देख लीजिए, ये बेन हैम की चकतियाँ दी गई हुई हैं। ये पिंजड़े में खरगोश रखे हुए हैं, बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे हैं। और ये यहाँ पर बहुत सारे जो पिलर्स हैं, इस पिलर्स में बहुत सारे नियम को लिखे गए हुए हैं। और ये है शीशा झूला, जिसमें एक तरफ और दूसरे तरफ व्यक्ति बैठे होते हैं और उससे ऊपरी मुखी दिशा में गति करते हैं। और ये कैक्टस हैं, यहाँ पर बहुत सारे कैक्टस दिए गए हुए हैं। और ये कैमरा है, इसमें से अगर आप देखोगे तो आपके पीछे वाली दृश्य दिखाई देंगी। और ये है ग्लोब, इसमें ग्लोब है और यहाँ पे आपको दिखाते हैं, ये है जादुई नल। इसमें से आपको पता नहीं चलेगा कि इसमें पानी कहाँ से गिर रहा है, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये पानी इसलिए गिर रहा है क्योंकि इसमें एक ट्रांसपेरेंट पाइप लगी हुई है जो ग्लास की बनी होती है। इसमें से ऊपर से पानी जा रहा होता है और नीचे वही पानी रिटर्न आता है। तो आप लोगों को चूतिया बनाने के लिए यहाँ पे ऐसे दिखाई दिया जाता है। तो आगे चलते हैं आपको लेकर जल विज्ञान की तरफ। आइए देखते हैं कि जल विज्ञान में क्या-क्या चीज़ें दी गई हुई हैं इस science city में। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देख लीजिए बहुत सारे जो टैबलेट्स हैं उसमें लगे हुए हैं और यहाँ पर बहुत सारे विविध प्रकार के जल स्रोतों से चीज़ें दी गई हुई हैं। तो देखिए ये सब बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। एक एक पॉइंट की बात इसमें जो जल है उनके बारे में बताया गया है, देख लीजिए। और यहाँ पर कई प्रकार की मछलियाँ रखी गई हुई हैं, छोटी से लेकर डॉल्फिन, छोटी बड़ी कई प्रकार की मछलियाँ यहाँ पर रखी गई हुई हैं। देख लीजिए यहाँ पर कई प्रकार की मछलियाँ हैं, बहुत प्यारी प्यारी मछलियाँ हैं, छोटी बड़ी। देख लीजिए जिसको हम सिंघी मछली कहते हैं वो सिंघी मछली ये है। और यहाँ पर ये देख लीजिए बुलबुला निकल रहा है, छोटी छोटी मछलियाँ हैं। ये देखिए जिसको हम शहरी मछली कहते हैं, ये शहरी मछली है।
ये देखिए यहाँ पर रेडिएशन का दिया गया है, जो हम मोबाइल टावर से यूज करते हैं। रेडिएशन हमारे मोबाइल तक कैसे आता है वो टावर, ये इस प्रकार दर्शाया गया है। देख लीजिए, ऐसे ही हमारे फ़ोन में जो सिग्नल आता है इसी प्रकार से आता है। और यहाँ पे उसके बारे में दिया गया हुआ है कि कैसे क्या होता है, कि सिग्नल कैसे पहुँचता है। आगे देखिए ये खेलकूद और स्वस्थता दीर्घा। आगे चलते ये है डीएनए का स्ट्रक्चरल मॉडल। ये थ्री डी डायग्राम है। इसमें देखिए जो डीएनए होता है वो ऐसे ही होता है रियल में, और हम लोग जो किताबों में पढ़ते हैं उसमें केवल टू डी डायग्राम बना होता है और ये थ्री डी डायग्राम है। देख लीजिए ऐसे ही जो डीएनए होता है ऐसे ही होता है। और ये जीव द्रव्य है जिसको हम प्रोटोप्लाज्म के बोलते हैं। ये देख लीजिए जीव द्रव्य है। और यहाँ पे जीव द्रव्य के बारे में लिखा गया है, सब कुछ दिख रहा है। और ये देख लीजिए जीव द्रव्य में जो चीज़ें पाई जाती हैं क्या क्या होती हैं वो सब दिया गया है इसमें। और आगे आपको लेकर चलते हैं, देखते हैं कि और क्या क्या चीज़ें हैं। ये देख लीजिए बेसिक एटम्स यानी बेसिक मॉलिक्यूल्स क्या क्या होते हैं, वाटर का क्या होता है, मेथेन क्या क्या होता है, एथिलीन का क्या होता है, एथेन का कैसे होता है, थ्री डी स्ट्रक्चर में, और बेंजीन का कैसे होता है। ये सब इसमें थ्री डी डायग्राम दिखाए गए हैं, देख लीजिए। और यहाँ पर the building blocks of DNA, यहाँ पर जो डीएनए होता है वो कैसे बनता है उसके बारे में है। ये इसका थ्री डी डायग्राम है, देख लीजिए इसमें सब थ्री डी डायग्राम ही बने हुए। ये है विद्युत फोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसमें देख लीजिए ये जो दिया गया है डायग्राम, यानी कि जो ये बना हुआ है, इसमें अगर हम इसको उल्टा करते हैं यानी दबाते हैं नीचे की ओर, तो जो बुलबुला है ये ऊपर की ओर आता है। इससे यह प्रदर्शित होता है कि जो विद्युत होती है वह अपने विभिन्न दिशाओं में चलती है, यानी प्लस रहेगा तो माइनस और माइनस रहेगा तो प्लस की तरफ चलती है। देख लीजिए इसको हम उठाते हैं तो जो बुलबुला है वो ऊपर की तरफ आता है। इसमें उसके बारे में दिया गया है, जहाँ जैसे कैसे लाइट और थर्मल पावर प्लांट होता है, ये सब लाइट के बारे में दिया गया है। इसमें ऐसे ही चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें दी गई हुई हैं। और ये देख लीजिए चकती है, ये सर्कुलर मोशन कर रही है। और ये एयरप्लेन, इसको हम अगर प्रेस करते हैं, इसमें प्रेशर लगा होता है, प्रेस करते हैं तो उसमें एक वायुदाब बनता है, जिसके कारण जो वायुयान होती है वह ऊपर की ओर उठती जाती है। और आगे ये सब जो भी यंत्र दिए गए हैं सब एयर प्रेशर पर है, जिसमें हम अगर प्रेशर लगा होता है नीचे उसको प्रेस करते हैं तो इसमें एक वायुदाब बनता है और जिसके कारण ये नाचने लगती है। ये देखो हम इसके नीचे प्रेस कर रहे हैं और ये दब रही है यानी घूम रही है। और ये भी देखो इसमें प्रेशर लगा है, इसको हम प्रेस करेंगे अभी तो ये देखो नाचने लगी। देखिए प्रेस कर रहे हैं, देखो कितनी ऊपर उठती जाती है, दाब बन रहा है और इसके कारण ये प्रेस होते हैं तो उड़ती जाती है। देखिए कैसे, जिसे जैसे हम इसको डाउन करते हैं प्रेशर को तो नीचे आती है और जिससे हम दबाते हैं तो वो ऊपर की ओर बढ़ती जाती है।
और ये देख लीजिए, ये बॉल है, इसके नीचे हम जो प्रेशर लगा होता है उसको प्रेस करते हैं तो इसमें एक वायु निकलती है, जिसके कारण ये जो गेंद है ये ऊपर की ओर उठने लगती है, लेकिन जो राउंडिंग बने उससे बाहर नहीं जा पाती है। और ये है बबल्स, इसको नीचे प्रेस करते हैं तो कई बबल्स निकलती हैं, वो भी कई कलर कलर में, ग्रीन, येलो, रेड, कई रंगों में निकलती हैं। ये देख लीजिए, इसमें प्रेस कर रहे हैं तो ये बबल्स निकल रही हैं। और आगे चलते हैं, देखते हैं, ये है जल विद्युत संयंत्र, जिससे लाइट बनती है, वो है जल विद्युत संयंत्र। इसमें देखिए तीन प्रकार के जल विद्युत संयंत्र दिए गए हुए हैं, एक जो पहला था और ये दूसरा और ये तीसरा। इसमें हम देखो प्रेशर लगा प्रेस कर रहे हैं तो ये जो पानी है वो इसके पंखुड़ियों पर आ रहा है और पंखुड़ियाँ उसकी नाच रही हैं, जिससे नीचे गिरता है, जो उसमें टरबाइन लगी होती है टरबाइन घूमने लगती है, तो जैसे हम लोगों की विद्युत प्राप्त हो जाती है। आपको और आगे लेकर चलते हैं, दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये है सी सिक्सटी, यानी सी सिक्सटी का जो होता है वो स्ट्रक्चर मॉडल, यानी थ्री डी मॉडल दिया गया हुआ है। थैंक।